Hi beautiful people, I hope कि आपसे बहुत अच्छे हैं, आपसे बहुत खुश हैं और हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं germany के Spouse Visa के बारे में, germany के dependent visa के बारे में, family reunion visa के बारे में। और आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड वो है German language का A1 certificate. Because आज के टाइम में क्या होता है कि हमारे बाद के बहुत सारे ऐसे मैरिड कपल्स हैं एंड बहुत सारे दूसरी कंट्रीज़ के भी मैरिड कपल्स हैं जो germany में अपने स्पाउस के पास जाना चाहते हैं और इन सबका एक ही कॉमन क्वेश्चन होता है कि क्या मुझे German language A1 certificate की ज़रूरत है अगर मुझे germany का Spouse Visa चाहिए। और ये सवाल हमसे बहुत बार पूछा जाता है और हम चाहते हैं कि इसके ऊपर एक पूरी तरीके से सबको एक अच्छे से जानकारी दें ताकि आज सबके डाउट्स क्लियर हो जाएं। और यही मेरा मकसद है इस वीडियो को बनाने का, ताकि मैं चाहता हूँ कि आज जितने भी हमारे बाद के कपल्स हैं जो प्लान बना रहे हैं germany जाने का और जो दूसरी कंट्रीज़ के कपल्स हैं, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, क्योंकि जो रूल है वो सबके लिए सेम है। तो जो ये मैं आज वीडियो बना रहा हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि किन को किन किन को German language A1 certificate की ज़रूरत पड़ेगी अगर आपको germany का Spouse Visa चाहिए। और ये रूल इंडिया के लोगों के लिए भी है, कपल्स के लिए भी है, पाकिस्तान के लिए भी, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, बर्मा, जितने भी कंट्रीज़ आप सोच सकते हो सब कंट्री के लिए सेम रूल है। तो जो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको सबको समझ में आ जाएगा। और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर लेना, because बहुत बार क्या होता है कि हम जो न्यूज़ देते हैं, इन्फॉर्मेशन देते हैं, रियलिटी बताते हैं, वो सिर्फ आप लोगों तक पहुंच पाती है। एंड बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको इसका आंसर चाहिए होता है बट वो हम तक नहीं पहुंच पाते। तो सबसे अच्छी बात है कि जैसे हम आपकी हेल्प करते हैं, आपको सही गाइडेंस देते हैं, आपको बताते हैं, वैसे आप भी हेल्प कर सकते हो इस वीडियो को शेयर करके दूसरे लोगों से, अपने Facebook अकाउंट पे, Instagram पर, ताकि और जितने भी लोग हैं दुनिया में जिनको जाना है उनको भी पता चले कि उनको German language A1 certificate चाहिए या नहीं चाहिए। तो आज इस वीडियो में आपको सारी हकीकत पता चल जाएगी, तो इस वीडियो को एंड तक देखना और साथ में हमारा Instagram का अकाउंट ज़रूर देखना, Future Abroad25, because हम हमेशा बताते हैं कि हम germany में रहते हैं, हमने बहुत सारी वीडियोस एंड पिक्चर्स पोस्ट की है, तो अगर हम रहते हैं germany में तो आपको भी germany का वीज़ा दिला सकते हैं। तो हमारे Instagram को फॉलो कीजिए। So now without wasting further time let's get started. So now video के स्टार्टिंग में सबसे पहले मैं हमारे जितने भी भारत के लोग हैं, दूसरी कंट्रीज़ के लोग हैं, मैं सभी को एक चीज़ बहुत क्लियर कर देना चाहता हूँ जो आपको अपने दिमाग में रखनी पड़ेगी कि germany जो कंट्री है वहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है German language. तो germany के जो नागरिक हैं वो German language बोलते हैं।
बट इसमें इसके साथ साथ एक बात और आपको ध्यान रखनी है कि germany के अंदर जो जर्मन के लोग हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज भी बोलते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन germany में ऐसी है जो बाइलिंगुअल है, यानी कि जो जर्मन भी बोलते हैं और इंग्लिश भी बोलते हैं। ये इसलिए ऐसा है क्योंकि germany के लोगों को भी पता है कि English language number one language है। अगर उनको भी किसी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में जाना है तो उनको भी लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। तो इसी चक्कर में, क्योंकि आपको पता है इंग्लिश लैंग्वेज सीखने से भी आपके बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं जॉब पाने के लिए, बड़ी बड़ी पोजीशंस होती है, सिटीजनशिप होती है, बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि germany में आप बहुत सारे लोग आपको जर्मन लैंग्वेज तो बोलते मिलेंगे, बट आपको इंग्लिश लैंग्वेज भी बोलते मिलेंगे। तो लैंग्वेज germany में कोई बैरियर नहीं होता, आप इंग्लिश में भी ईजिली अपनी लाइफ को बिता सकते हो। बट हमेशा एक एडवाइस किया जाता है कि भाई अगर आप germany जा ही रहे हो तो जर्मन भी सीख लो, ताकि उससे अगर किसी से जर्मन में बात करनी पड़े तो आपको कोई दिक्कत ना हो। तो कहने का मतलब यह है कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, germany में German language and English language दोनों बोली जाती है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। एंड now अब मैं बात करता हूँ कि किस किस को जर्मन लैंग्वेज का ए वन सर्टिफिकेट चाहिए अगर आपको germany का Spouse Visa पाना है। तो इसमें मैं सबसे पहले बात करता हूँ पहली कैटेगरी की, और वो कैटेगरी है जो कपल स्टूडेंट Spouse Visa पर जाना चाहते हैं। ध्यान से सुनना, स्टूडेंट Spouse Visa पर जाना चाहते हैं, तो ये पहली कैटेगरी में डिस्कस कर रहा हूँ। तो बहुत बार क्या होता है कि हमारे इंडिया के बहुत सारे ऐसे कपल्स हैं, शादीशुदा कपल्स हैं, जो सोचते हैं कि हम germany जाएंगे पढ़ाई करने और साथ में हम अपना Spouse Visa भी लगाएंगे। तो जो ऐसे कैटेगरी के लोग होते हैं जिनको germany में स्टडी करने, यानी कि एक स्पाउस को, चाहे हस्बैंड हो चाहे वाइफ हो, पढ़ाई करने जाना है germany में और दूसरे स्पाउस को इंडिया में रहना है। तो अब इसमें क्या होता है कि जो स्टूडेंट बेसिस पर Spouse Visa apply करते हैं, तो germany की सरकार ने कहा है कि आपके लिए ए वन लैंग्वेज का सर्टिफिकेट कंपलसरी है। तो कहने का मतलब यह है कि जो स्पाउस, हस्बैंड या वाइफ, जो germany जा रहा है पढ़ाई करने के लिए, उसका जो स्पाउस इंडिया में है, चाहे हस्बैंड हो चाहे वाइफ हो, उसको जर्मन लैंग्वेज ए वन सीखनी पड़ेगी। उसको जर्मन लैंग्वेज का ए वन का गोएथा का सर्टिफिकेट नेसेसरी है, कंपलसरी है, तभी आप वीज़ा पा सकते हो। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपका इंडिया में स्पाउस होता है, तो आप अपनी जो Spouse Visa की जो एप्लीकेशन का प्रोसेस है वो भी शुरू कर सकते हो और साथ में जर्मन लैंग्वेज भी शुरू कर सकते हो सीखना, ताकि उससे क्या होता है कि दोनों चीज़ें पैरेलल चलती हैं। तो यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट मिलती है और यहाँ पर आपको जर्मन आ जाती है, तो आपका टाइम बच जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि आपका टाइम बच जाता है और आपकी एप्लीकेशन जल्दी से जल्दी प्रोसेस हो जाती है। तो इस तरीके से आप जर्मन लैंग्वेज सीखना शुरू कर सकते हो, स्पेशली student visa की कैटेगरी में जो आते हैं स्पाउसेस।
एंड इसमें मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग सोचते हैं सर जर्मन लैंग्वेज तो बहुत मुश्किल होगी, हम कैसे सीखेंगे, बहुत मुश्किल हो जाएगा। पर मैं सबको बताना चाहता हूँ कि जर्मन लैंग्वेज दुनिया की बहुत आसान लैंग्वेज है एंड हम भी जर्मन लैंग्वेज बहुत सारे अपने क्लाइंट्स को सिखाते हैं, स्पाउसेस को भी सिखाते हैं, स्टूडेंट्स को भी सिखाते हैं, जिनको जॉब चाहिए उनको भी सिखाते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि कोई हमसे जर्मन लैंग्वेज सीखता है तो हम उसको एक महीने के अंदर सिखा देते हैं A one level. A one level बहुत आसान लेवल होता है, बेसिक लेवल होता है, जिसमें आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बहुत आसानी से सीख जाते हो। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि डरना नहीं है, जर्मन लैंग्वेज सीखिए। और हम भी सिखाते हैं, अगर आप चाहते हो कि हम आपको इंग्लिश में सिखाएं जर्मन लैंग्वेज तो हम आपको सिखा सकते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मुझे हिंदी में समझ में आती है, तो हम आपको हिंदी में भी जर्मन लैंग्वेज सिखा सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि हम दोनों तरीके से आपको सिखा सकते हैं और हमारे स्टूडेंट्स के नाइन्टी मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स आते हैं ए वन लेवल के अंदर। तो आप खुद समझ सकते हो कि कितनी आसान लैंग्वेज हम बना देते हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। तो बहुत क्लियर है, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है कि जो स्पाउस student visa पर जाने वाले स्पाउसेस के साथ अप्लाई करना चाहते हैं उनको ए वन चाहिए। तो इसका आपको पहली कैटेगरी का आपको ध्यान रखना है। एंड नो, अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी कैटेगरी के कपल्स की जिनको spouse visa चाहिए। तो बहुत बार क्या होता है, हमारे इंडिया के जो मैरिड कपल्स हैं उनमें से एक स्पाउस को यानी कि हस्बैंड या वाइफ को germany के अंदर जॉब मिल जाती है। तो जब germany में एक स्पाउस को जॉब मिल जाती है, जो जो दूसरा स्पाउस होता है जिसको इंडिया में रहना है, तो जिसके पास वर्क वीज़ा होता है उसको भी जर्मन लैंग्वेज सीखनी कंपलसरी होती है, जो उसका स्पाउस स्टूडेंट, जो उसका स्पाउस इंडिया के अंदर रहता है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपको वो जॉब मिल चुकी है germany के अंदर, तो अगर आप germany जा रहे हो तो जो आपका स्पाउस है उसको जर्मन लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। और इसमें एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, because obviously job तो बहुत सारे लोगों को मिलती है, लेकिन इसमें यह भी ध्यान रखना है कि जिसकी सैलरी पर ईयर एक साल के अंदर चालीस हज़ार यूरो से से कम होती है, उन सबके स्पाउस को जर्मन लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी। ये एक मैं बहुत बड़ा डिफरेंस बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, सर मेरे पास मेरे पास तो वर्क वीज़ा है बट मेरी सैलरी तो कम है, मेरी सैलरी इतनी है, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो सकते हैं। इसलिए मैंने आपको एक ही आंसर दे दिया कि जिस भी इंडियन कपल की या जो दूसरी कंट्रीज़ के कपल है, अगर आपका जो germany में स्पाउस रहता है उसकी अगर सैलरी चालीस हज़ार यूरो से कम है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आप उसके स्पाउस हो तो आपको जर्मन लैंग्वेज ए वन सीखनी ही पड़ेगी। तो ये कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी हो जाता है जिनके पास वर्क वीज़ा भी होता है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो कि वर्क वीज़ा वाले जो जो स्पाउस होते हैं उनके इंडिया के स्पाउस में जो इंडिया में जो स्पाउस होता है उसको भी जर्मन लैंग्वेज सीखनी पड़ती है। तो वही प्रोसेस मैंने बताया कि जब आप वीज़ा की कैटेगरी अपने वीज़े की एप्लीकेशन शुरू करते हो तो साथ में आप जर्मन लैंग्वेज भी सीखना शुरू कर सकते हो ताकि आपकी दोनों चीज़ साथ साथ में चलती रहे और आपको भी जल्दी से वीज़ा मिल जाए। तो ये जो दूसरी कैटेगरी है इसका भी आपको ध्यान रखना है। सो now I hope कि मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझा दिया है। तो आज के बाद जितने भी हमारे इंडिया के कपल हैं उनके भी डाउट्स ख़त्म हो जाने चाहिए, और जो दूसरी कंट्री के कपल्स हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, आप सबके डाउट्स भी ख़त्म हो जाने चाहिए, क्योंकि आप सभी के स्पाउस को A1 का जर्मन लैंग्वेज का सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपका स्पाउस या तो स्टूडेंट है या फिर वर्क वीज़ा पर है germany के अंदर। तो इस तरीके से आज मैंने आपको रियलिटी समझा दी है, तो कन्फ्यूजन मत पालना, जर्मन लैंग्वेज सीखना शुरू करना ताकि आपको जल्दी से जल्दी आपका spouse visa का केस लग सके। और जैसे मैंने बताया था कि हम जर्मन लैंग्वेज सिखाते हैं, इंग्लिश में भी सिखाते हैं और हिंदी में भी सिखाते हैं, तो जैसे आपको समझ में आता है वैसे हम आपको जर्मन लैंग्वेज सिखा सकते हैं। और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स 90 से ऊपर आते हैं, तो आप सोच सकते हो कि हम कितने अच्छे तरीके से जर्मन लैंग्वेज सिखाते हैं। सो नाउ अब अब आपको समझ में आ चुका है। अगर आपको साथ में spouse visa भी अप्लाई अप्लाई करना है तो हम spouse visa भी लगाते हैं, बिकॉज हमने बहुत सारे क्लाइंट्स को spouse visa भी दिलाया हुआ है। तो हमारी वीडियोस आप देख सकते हो जिसमें हमने बहुत सक्सेस स्टोरी डाली हुई है। तो अगर आपको spouse visa चाहिए germany का तो वो भी आपको हम दिला सकते हैं, बिकॉज हमारी बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है। तो आपका कोई भी गोल हो, चाहे जर्मन सीखना हो तो भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर आपको spouse visa germany का लगाना है तो वो भी आपको दिला सकते हैं। तो अब आई होप कि आपको सबको समझ में आ गया और हमारे Instagram को ज़रूर फॉलो करना। So thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।